हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। और आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बहुत सारी ऐसी बातें बताने वाला हूँ जो कि आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है सक्सेसफुल होने के लिए। कुछ ऐसी बातें हैं जो कुछ लोगों को पता थी और उन्होंने अप्लाई भी किया और आज वो सक्सेसफुल भी हुए, और वो बातें हमें भी जानना चाहिए। और I think आपने सुना होगा law of attraction के बारे में, तो आज मैं उसी से रिलेटेड बातें करना चाहता हूँ। हालांकि आपने बहुत सारे वीडियोस भी देखे होंगे, सब कुछ देखा होगा, बट मैं कुछ प्रैक्टिकल जो मेरी लाइफ में हुआ है और जो मैंने महसूस किया है अबाउट law of attraction, तो उसके बारे में मैं आपसे थोड़ा सा डिस्कस करूँगा। क्योंकि बहुत सारे लोगों को इस चीज़ के ऊपर बिल्कुल यकीन नहीं होता है। बहुत सारे लोगों को लगता है कि ये बेफिजूल की बातें हैं या फिर ऐसा कुछ होता नहीं है, लेकिन वास्तविकता में अगर मैं कहूँ तो ऐसा होता है। और मैंने मेरी लाइफ में law of attraction से सब कुछ हासिल किया है जो भी है आज मेरे पास। जैसे कि ये आपके सामने जो यूट्यूब बटन दिख रहा है, और ये भी एक तरह से देखा जाए तो law of attraction था। मैंने भी किसी के चैनल पर ये बटन देखा था, तो मैंने भी इस चीज़ को अट्रैक्ट किया था कि एक दिन मेरे पास भी ये बटन आया और वास्तव में आज ये बटन मेरे पास है। तो इससे इस ये जो चीज़ें हैं जो हम देखते हैं अबाउट law of attraction और सबकॉन्शियस माइंड और मैनी अदर थिंग्स, तो कहीं ना कहीं लगता है कि हाँ ये चीज़ें सही है। और मुझे तो हंड्रेड एंड टेन परसेंट लगता है, क्योंकि मैंने law of attraction के बारे में सुना था 2008 में, जब मैं बाहर जैसे जब मैं स्टडी कर रहा था तो मेरा एक दोस्त था, तो वो आ, मतलब वीडियो देख रहा था। आपने एक मूवी देखी होगी द सीक्रेट, तो वो द सीक्रेट देख रहा था, तो मैंने उस मूवी को थोड़ा सा देखा, तो मैंने उसे बोला, मैंने कहा कि ये क्या देख रहा है, तो बोले तेरे समझ में नहीं आएगी ये बात। मैंने कहा ऐसा क्या है जो मेरी समझ में नहीं आएगी, कि उस समय ठीक है पढ़ रहे थे तो एक रहता था। मैंने कहा ऐसी कौन सी चीज़ है जो इसमें, तो जब मैंने उस मूवी को देखी तो वो हॉलीवुड मूवी थी, आपने देखी होगी द सीक्रेट. और उसमें जैसे जनरली उस समय जब हम मूवी देखते थे तो उसमें एक हीरो होता था, हीरोइन होती थी, विलन होता था, लेकिन उस मूवी में ऐसा कुछ नहीं था। जिस तरीके से मैं आपके सामने बात कर रहा हूँ, ऐसे कुछ लोग बैठे थे, अपनी अपनी बात शेयर कर रहे थे, और एक से डेढ़ घंटे की मूवी थी वो। तो जब मैंने उसको पंद्रह मिनट देखा तो मुझे वास्तव में लगा, मैंने कहा बेकार की बात है और तू देख ले इस मूवी को, मैं नहीं देखना चाहता हूँ। लेकिन वो मेरे सामने वो पूरा बैठा बैठा उस मूवी को उसने देखी मतलब। तो फिर मुझे लगा, मैंने कहा ऐसा क्या है इस मूवी में, मतलब इसको समझ में आ रहा है जो मुझे समझ में नहीं आ रहा है। तो इस चक्कर में मैंने इस मूवी को पूरा देखा, तो उसमें वन बाय वन एक एक पर्सन आता जाता है और अपने बारे में बताता जाता है कि एक समय था जब मेरे पास बहुत सारे बिल्स आते थे और आज जो है मेरे पास चेक्स आते हैं। मैंने कहा यार ऐसा भी मैं भी हो सक होता होगा। फिर कोई और आया, बोले कि मेरी शक्ल ऐसी थी कि मुझे कोई पसंद नहीं करता था, लेकिन आज का दिन वो है कि मुझे लोग, लाखों लोग मुझे मिलने के लिए तरसते हैं, मतलब अपॉइंटमेंट लेते हैं। इस तरीके से आप देखना उस मूवी को, बहुत सारे लोग आते हैं। और मैंने उस मूवी को दो से तीन बार देखा और ट्राई टू अंडरस्टैंड, मैंने उसको समझने की कोशिश करी।
और जब मैंने उसे समझा, मैंने कहा कि ट्राई करने में क्या जाता है, मान लो अगर ये इतना बता रहे हैं तो कुछ तो होगा इस चीज़ के पीछे, तभी ये मूवी बनी है, इन्होंने इतना समय दिया है और इतनी देखी गई है, मतलब इतनी उसकी बुक्स भी निकली हुई है, तो ऐसा क्या है इस मूवी में, तो मैं भी ज़रा एक बार ट्राई करूँ। तो उसमें ऐसा बताया था कि आप अगर रेगुलरली किसी भी चीज़ के बारे में सोचते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपको कार चाहिए और अगर आप रेगुलरली किसी कार के बारे में सोचते हैं कि काश मेरे पास ये कार होगी, और जब आप सोते हैं तो सोने से पहले उस कार को मतलब सोचते हैं सोने से पहले, या फिर जब आप उठते हैं तो कहीं ना कहीं आपके दिमाग में वो कार आती है, या फिर आप कहीं जा रहे हैं और कार को देख रहे हैं तो आपके दिमाग में कि यार ऐसी कार मेरे पास भी होनी चाहिए। तो इस तरीके से उस मूवी में बताया जा रहा था। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं भी जो और जनरली होता क्या है, ऐसा नहीं है कि आप सोचने बैठ जाएँ कि मुझे तो हेलीकॉप हेलीकॉप्टर चाहिए और मैं उसको चला रहा हूँ, तो वो भी हो सकता है, लेकिन it will take some time, लेकिन थोड़ा सा टाइम लगेगा। ऐसी चीज़ों को सोचना है कि जो हम वास्तव में पा सकते हैं। तो उस टाइम पे मेरा ध्यान ज़्यादातर पढ़ाने की तरफ था, मतलब मेरी रुचि इस तरफ थी कि मैं पढ़ाऊँ। तो जब मैं वहाँ बाहर पढ़ता भी था तो मेरा पूरा ध्यान जो था वो जो टीचर हमारे सामने जो टीचर आते थे उनके ऊपर था कि वो किस तरीके से कपड़े पहने हुए हैं, वो उनकी लैंग्वेज कैसी है, किस तरीके से वो बोल रहे हैं, है ना। और मेरा ध्यान पूरा उस उसी तरफ जाता था। तो मुझे ऐसा लगता था कि कहीं ना कहीं मैं उस चीज़ को अट्रैक्ट कर रहा हूँ। तो धीरे धीरे उस तरफ मेरा अट्रैक्शन बढ़ता गया। बार बार मेरे दिमाग में बस वही चीज़ आती थी कि मैं भी इस तरीके से खड़ा रहूँगा और मेरे सामने इस तरीके से स्टूडेंट बैठे होंगे, आ, मैं इस तरीके से कपड़े पहनूंगा, मेरे पास माइक होगा, मैं उसमें बोलूँगा, प्रोजेक्टर लगा होगा, वहाँ पे टीवी होगी, मतलब इस तरीके से मैं भी सोचता था। और धीरे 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 वो चीज़ अमल में आती गई, मैं उसे और सोचता गया। तो जिस चीज़ की मैं तैयारी कर रहा था, हालांकि वो घर वालों के कहने से कर रहा था, मेरी इच्छा नहीं थी, तो वो तो कहीं और रह गई। और जो वास्तविकता में जिस चीज़ को मैं अट्रैक्ट करता जा रहा था डे बाय डे कि मैं भी ऐसा टीचर बनूंगा और मैं इस तरीके से लोगों को चीज़ें बताऊंगा, ईजी वे में बताऊंगा, और धीरे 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 वो कारवां आगे बढ़ता गया। और वास्तव में एक दिन ऐसा आया कि <clears throat> जो मैंने सोचा था सेम टू सेम मेरे साथ में हुआ। तो इस चीज़ से कहीं ना कहीं यकीन होता है कि ये चीज़ें मतलब काम तो करती है। तो अगर आप रेगुलर किसी भी चीज़ के बारे में सोचते हैं, फॉर एग्जांपल अब आप मान लो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप कुछ भी बनना चाहते हैं, डजेंट मैटर, तो अगर आप रेगुलर उस चीज़ को दिमाग में लाते हैं, उस चीज़ के बारे में सोचते हैं, तो वो धीरे धीरे जो चीज़ है वो आपके मतलब आपका ध्यान उसी की तरफ एक लिमिट में आपका ध्यान आ जाता है, मतलब आपको बस वही चीज़ चाहिए। और एक समय ऐसा आता है वास्तव में कि जब वो चीज़ आपके पास में होती है। जैसे कि मैंने मैं, मैंने मेरी कार के बारे में सोचा था 2014 से मुझे कार के बारे में थोड़ी सी जानकारी हुई। इससे पहले मुझे पता नहीं था कि कौन सी कार क्या होती है, जैसे ये नाम होते हैं ना अल्टो, बलेनो, ये वो, मुझे इतना समझ पड़ता नहीं था। तो 2014 से जब मैं लोगों को ऐसे कार में घूमते हुए देखता था तो कहीं ना कहीं मेरे दिमाग में आता था कि यार अपने पास भी हो कार।
तो उस समय फिर मैंने ये कौन सी कार है, वो कौन सी कार है, फिर मैं ऐसे पूछता गया, मैंने इससे पूछा, उससे पूछा, बोले ये अल्टो कार होती है, ये स्विफ्ट होती है, ये ऐसी होती है, वैसी होती है। तो सही बताऊँ तो 2014 के बाद मुझे कारों के बारे में समझ आई कि ये ये वाली होती है, ये वाली होती है, ठीक है। तो फिर मेरे दिमाग में कहीं कहीं वो कि हम, मेरे को ये वाली लेनी है या फिर मेरे को ये अच्छी लगी, या कहीं जाती थी तो मैं उसको देखता था। और इस तरीके से मैंने उस चीज़ को धीरे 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 अट्रैक्ट करा और at the end of 2018 I got the car. So कहीं ना कहीं ये चीज़ें मतलब इस पर यकीन करना भी ज़रूरी है। 21 डेज़ तक अगर आप किसी भी चीज़ को रेगुलर सोचते हो, रेगुलरली उस चीज़ के बारे में सोचते हो, तो आपकी हैबिट में आ जाती है, और हैबिट में आ जाती है तो फिर आप उस चीज़ को धीरे धीरे अट्रैक्ट करने लगते हो। अगर आप बिल्स अट्रैक्ट करते हो तो आपके पास ऑब्वियसली बिल आएंगे। और एक चीज़ और बताऊँ आपको कि 2008 में मैंने वो वीडियो देखा था कि पहले मैं क्या करता था कि बार बार बिल देखता था कि अरे यार ये इतने का बिल क्यों आया, और तो मेरे पास ज़्यादा बिल आते थे, तो मैंने बिल्स को देखना बंद कर दिया और मैंने ध्यान दिया अपने चेक के ऊपर कि मेरे को पैसा कितना मिलता है। तो उसके बाद से मैंने भी वो चीज़ बिल्कुल बंद कर दी। बिल आता है तो बस डायरेक्ट कितना आया है ठीक है भर दो जाके, उसको ज़्यादा कंटिन्यूसली देखना नहीं, क्योंकि अगर हम उसको देखते हैं तो उसको अट्रैक्ट करते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से बस यही बताना चाह रहा था कि जो law of attraction होता है वो हंड्रेड परसेंट वर्क करता है, ठीक है। तो आप इस चीज़ को जो भी आपको चाहिए, मान लो आप बैंकर बनना चाहते हैं, आप बैंक में जाना चाहते हैं, तो आपके दिमाग में उस चीज़ को आपको रखना होगा। आप सुबह शाम हमेशा कि मैं एक बैंकर हूँ, मतलब फील कीजिए कि आप हैं, उसी टाइम फील कीजिए जबकि आप बने नहीं हैं। और उसके लिए एक और चीज़ होती है, और वो ये होती है कि उसके लिए भगवान को पहले से आप शुक्रिया करें कि मुझे बैंकर बनाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, मेरी जॉब लगाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, जबकि आपकी जॉब नहीं लगी है, लेकिन आपको ऐसा सोचना पड़ेगा कि हाँ मेरी जॉब लग गई है, है ना। और उसके लिए आप कुछ नहीं करना है, सुबह शाम बस आपको कि thanks for this job, ठीक है। तो जब आप ऐसा करेंगे तो धीरे धीरे एक ऐसा माहौल बनेगा, आपको लगेगा कि हाँ मतलब मैं वास्तव में एक बैंकर हूँ। या फिर मान लो आप ऐसा ही बनना चाहते हैं, आप जो भी बनना चाहते हैं, आप कलेक्टर बनना चाहते हैं, तो बस ये है कि, कि आप कितना ही पढ़ते रहें, पढ़ना अलग चीज़ है, लेकिन जब तक आपके दिमाग में वो चीज़ नहीं होगी तब तक वो आपको जो प्रकृति है वो आपको वो चीज़ नहीं देगी। तो इसलिए सबसे ज़रूरी बात यह है कि अपने दिमाग में हमेशा उस चीज़ का एक, उस चीज़ की एक इमेज रखें। It is very important for you. So जो भी आप बनना चाहते हैं, I think you got what I want to say. तो हमको क्या करना है कि एक, एक पर्स आपका, आपके पास पर्स तो होता है, पर्स में आप उस चीज़ का फ़ोटो रखिए, या आपके रूम में जैसे आप जो भी बनना चाहते हैं उसका एक फ़ोटो सामने रखिए, है ना। तो फ़ोटो से क्या होता है कि बार बार वो चीज़ हम, हम उस चीज़ को हम अट्रैक्ट करते हैं, वो हमारे अट्रैक्शन में आती है, और जब हम उस चीज़ को अट्रैक्ट करते हैं तो वो डेफिनेटली आपको मिलेगी, ठीक है।
<clears throat> तो बस इस वीडियो के माध्यम से मैं यही बताना चाहता था कि law of attraction काम करता है और इसी टाइप के वीडियोस मैं और भी आपके लिए बनाता रहूँगा। तो उसके लिए मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि ये वीडियो आपको कैसा लगा, ताकि मैं और आगे आपके लिए वीडियोस प्रिपेयर करूँ। और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि इस चैनल पे आपको केवल इसी तरह के वीडियोस जो हैं वो मिलते रहेंगे। ठीक है, thank you very much.